मद्धी प्रदेश में इन दिनों काफी ज़्यादा गर्मी पड़ रही है अभी भी गर्मी से राहत मिलने की कोई ख़वर सामने नहीं आ रही कहा जा रहा है कि मई की महिने में काफी ज़्यादा तपन देखने को मिल सकती है ऐसे में अभी तापमान में और ज़्यादा जाफा होने की उमीद लगाई जा रही है बताया जा रहा है कि आने वाले दिनों में सूरज की तपन और कहर और ज़्यादा बढ़ जाएगी ये प्रदेश के कई जीलों में 47 डिकरी तक हो सकता है इसके आसार अभी से ही दिखने को मिल रहे है मौसम विवाग का कहना है कि माई का दुसरा हफता काफी ज़्यादा तपन वाला रहने वाला है इसमें सबसे ज़्यादा खंडवा गरम बताया जा रहा है क्योंकि खंडवा का अभी का तापमान 45 डिगरी शेलशियर्स रिकॉर्ड तक आ चुका है वहीं अन्य जीलों की बात करें तो रतला में 44 डिगरी दतिया में 44 डिगरी गुना में भी 44 डिगरी खजुराहों में भी 44 डिगरी के पार तापमान अभी तक दर्च किया जा चुका है इसके अलावा भी 11 जीलों का तापमान 43 डिगरी बना हुआ है इन जीलों में दमो, सागर, सिवनी, धार, गौाली और खरकोन, राइसिंस, साजपूर, शिप, पूरी, शामिल है कहा जारा है कि आने वाले हपते में इसमें इजाफा हो जाएगा आगे मौसम भीवाग ने बताया है कि मज़ प्रदेश में अभी कोई पश्ची में भी शोप नहीं है क्योंकि अब जवलपूर को छोड़ कर बादल छट गए हैं इसे में और ज़्यादा अतपन बढ़ेगी और नमी की मात्रा कम हो जाएगी इतना ही नहीं मौसम भीवाग ने कहा है कि मई के महिने के चौती हफते में इतनी ज़्यादा गर्मी हो जाएगी कि लोगों का घरों से निकलना भी मुश्किल हो जाएगा इन दीनों को आलियर चंबल साग अरीवा संभाव में 46 जगरी के उपर जाने की संभावना जताई जा रही है इसके अलावा खर्गोन खर्डवा होशंगबाद में 47 जगरी के आगे ताकमान जाने की उमीद है